कांग्रेस का ये जो सीटों का फॉर्मूला एक आया है, सूत्रों से आया है अभी, हालाँकि अलका कह रही है हमें भी नहीं पता है, मुझे नहीं पता इसमें आ, क्या फाइनल है या फिर ये भी फ्लेक्सिबल रखा है कांग्रेस पार्टी ने। आपको ये समझ में आता है ये जो मैंने अभी डिटेल्स भी बताया हर्षवर्धन जी?
देखिए मानक जी, सबसे पहले तो ये कि सूत्र जो है ना वो कोई व्यक्ति ही होता है। और देखिए आपकी बहस में मैं प्रतीक्षा कर रहा था, अच्छा हुआ कि आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता राजेश गुप्ता ने बता दिया कि हाँ भाई खड़गे जी का नाम उनकी पार्टी ने प्रस्तावित किया था। तो सूत्र नहीं, ये सच है। आप ही की बहस में और सभी चैनलों पर ललन सिंह के इस्तीफे की खबर सूत्रों से आई तो राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता भी, हालाँकि मसला जदयू का था लेकिन राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता भी कह रहे थे कि मीडिया की हवा हवाई है ये। फिर सूत्र सही हो गए, ललन सिंह का इस्तीफा भी हो गया। अब ये कहा जा रहा है सूत्र से कि भाई नीतीश जी की नाराजगी दूर करने के लिए उनको एनडीए का संयोजक बनाया जा सकता है, नहीं बनाया जाएगा तो वो भी बेचारे कब तक इस तरह से अपमानित होते रहेंगे। हालाँकि मैं निजी तौर पर यह मानता हूँ कि बाकी चीजें अपनी जगह है, नीतीश जी को स्वयं tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बना देना चाहिए। राजनीति अपनी जगह है, लेकिन मैं पूरी गंभीरता से बात कर रहा हूँ। मेरा और मैं ये हर डिबेट में कहता हूँ, फिर से दोहरा रहा हूँ कि बिहार में दो ही पार्टियाँ हैं, राष्ट्रीय जनता दल और भारतीय जनता पार्टी। तीसरी सारी पार्टियाँ किसी न किसी के साथ जुड़ घट के अपनी हैसियत बना बिगाड़ नहीं। कोई ये कहे कि अब कोई और, मतलब भ्रम नहीं है, नीतीश जी कोई ऐसे बड़े नेता नहीं है, कोई माने या ना माने, वो बड़े नेता थे, बहुत काम उन्होंने किया, लेकिन अब उनकी वो स्थिति नहीं रही, शायद 24 के बाद प्रासंगिकता खत्म हो जाएगी। अब असली जो सवाल है कि ये गठजोड़ कैसे आगे बढ़ेगा और उस पर हम लोगों को चर्चा करनी चाहिए कि नहीं। मानक जी, भला है कि मीडिया खूब जमकर गठजोड़ पर कर, चर्चा कर रहा है, वरना ये आरोप तो बड़ा आसान होता कि देखिए मीडिया तो बिल्कुल मोदी जी के आगे किसी की सुनता नहीं, सिर्फ उन्हीं की पिक्चर दिखाता रहता। मैं तो अगर डिबेट काउंट करूँ तो सबसे ज्यादा इंडिया गठबंधन पर ही चर्चा हो रही। कमाल की बात है कि नाम इंडिया रख लिया, हालाँकि निजी तौर पर मुझे ऐतराज है कि देश का नाम कैसे गठबंधन का नाम हो सकता है। आप और कुछ करें ठीक है, इससे आपको कुछ हासिल होने वाला नहीं। आपको याद होगा प्रवक्ता तब कहा करते थे कि जब स्टेडियम में भारत की जीत पर इंडिया इंडिया लोग चिल्लाएँगे तो क्या ये चुप हो जाएँगे, और जब हार गई इंडियन टीम तो कहे कि अरे तो पनौती तो कोई और हो गया। तो मुझे लगता है कि इस गठजोड़ को बहुत कुछ तय करना है, और मैं जहाँ आप देख पा रहा हूँ बहुत स्पष्ट दिख रहा है, वो ठीक भी है। कांग्रेस पार्टी करे कि यहाँ यहाँ नहीं लड़ने देंगे, ममता जी, आम आदमी पार्टी, हर हर कोई अपना, समाजवादी पार्टी, लालू जी, ये 2019 जैसा ही चुनाव होने जा रहा है।
शरद पवार का बयान ध्यान कीजिए, उन्होंने कहा था कि फॉर्मूला ये होगा कि जहाँ जो मज़बूत है वहाँ वो लड़े। बस चूँकि एक पैकेजिंग करनी होती है तो नए नाम की पैकेजिंग है गठजोड़ की, इसके अलावा तो मुझे कुछ दिखता नहीं। अब उसका परिणाम कैसे निकलेगा कि भगवंत मान कह देंगे एक थी कांग्रेस और पवन खेड़ा, ये सब सूत्र नहीं है, पवन खेड़ा कह देंगे कि एक था जोकर। तो अभी हम मीडिया के लोग तो किसी को कह नहीं रहे, हमारी कहने की कहाँ स्थिति है भाई, मीडिया वाले तो कोई भी आके कुछ भी कह के चला जाएगा। लेकिन ये एक थी कांग्रेस और एक था जोकर, चालू चिरकुट, हैसियत क्या है, भाजपा के दलाल, ये सब कोई मीडिया के शब्द नहीं है, ये सब गठजोड़ के भीतर एक दूसरे के लिए सम्मान पूर्वक कहे गए शब्द है। इसी से आप अनुमान लगा लीजिए, बाकी विश्लेषण जनता कर ही रही होगी।
हाँ बिल्कुल।